नमस्कार, मैं प्रज्ञा धड़धड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री Tejpratap और ऐश्वर्या तलाक मामले में बिहार की राजधानी पटना के कोर्ट के द्वारा Tejpratap को घरेलू हिंसा का दोषी माना है और एक महीने का अल्टीमेटम दिया है। इसके साथ ही कोर्ट के द्वारा इस मामले को लेकर आदेश दिया गया है कि ऐश्वर्या के रहने की व्यवस्था, घर का किराया, बिजली का बिल समेत सभी खर्च Tejpratap द्वारा उठाए जाएंगे। इसके अलावा कोर्ट की ओर से Tejpratap yadav को किसी तरह की घरेलू हिंसा न करने की भी आदेश दी गई है। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को की जाएगी। भारत पाकिस्तान के बीच चौदह अक्टूबर को होने वाले हाई प्रोफाइल मुकाबले का आगाज धमाकेदार अंदाज में होगा। इस मौके पर बॉलीवुड सितारे परफॉर्म करेंगे। बीसीसीआई के अनुसार अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जाने माने सिंगर अरिजीत सिंह लाइव परफॉर्म करेंगे। अरिजीत के अलावा शंकर महादेवन, सुखविंदर सिंह सहित कई अन्य सितारे भी भारत पाकिस्तान मुकाबले में परफॉर्म करने के लिए तैयार हैं। IT दिग्गज infosys ने फिलहाल कैंपस हायरिंग पर ब्रेक लगा दिया है। कंपनी का यह फैसला फ्रेशर के लिए झटका है जो अपने कॉलेज में कैंपस हायरिंग के लिए infosys का इंतजार करते हैं। कंपनी का कहना है कि उसके पास अभी पर्याप्त कर्मचारियों की संख्या और बाजार के माहौल को देखते हुए उसने अभी कैंपस हायरिंग नहीं करने का फैसला किया है। पाकिस्तान के sports anchor Zainab Abbas world cup 2023 को कवर करने के लिए भारत आई थी, लेकिन एक मैच बाद ही अचानक भारत छोड़कर चली गई। हालांकि अब जैनब ने इस पर पूरे मामले पर चुप्पी तोड़ी और अपनी सफाई दी है। उन्होंने कहा कि मेरे प्रवास के दौरान सभी के साथ मेरी बातचीत अच्छी रही, सभी ने एक अपनापन दिखाया जैसा कि मैंने उम्मीद की थी। मुझे न तो जाने के लिए कहा गया और न ही मुझे डिपोर्ट किया गया। हालांकि सोशल मीडिया पर जो रिएक्शन आ रहे हैं उससे मैं डरा हुआ महसूस कर रही थी और भले ही मेरी सुरक्षा को तत्काल कोई खतरा नहीं है, मेरे परिवार और दोनों तरफ के दोस्त चिंतित थे। जो कुछ हुआ उस पर विचार करने के लिए मुझे कुछ समय और चाहिए था, इसलिए मैं चली गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी बीस के नौवें संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन का आज ग्यारह बजे उद्घाटन किए। पी बीस के आयोजन यशोभूमि में किया जा रहा है। इस सम्मेलन में जी बीस देशों की संसदों के अध्यक्ष हिस्सा ले रहे हैं। इसका थीम एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य के लिए संसद है। जानकारी के मुताबिक पी बीस की बैठक में कनाडा के सीनेट के स्पीकर नहीं शामिल होंगी। बता दें कि आज संसदीय अध्यक्षों के प्री समिट बैठक में भी वह शामिल नहीं हुई। इजरायल में फंसे भारतीयों का पहला जत्था विशेष विमान से नई दिल्ली पहुंच गया है। पहले जत्थे में महिलाओं, बुजुर्गों और बच्चों को मिलाकर कुल दो सौ बारह लोग भारत पहुंचे हैं। लोगों ने दिल्ली पहुंचते ही भारत सरकार को धन्यवाद दिया। उनका कहना है कि अब हम सब अपने देश में हैं, खुशी बहुत खुशी हो रही है। बता दें कि हमास ने शनिवार सुबह इजरायल पर हमला किया था, जिसके बाद से अब तक दोनों देशों के बीच युद्ध जारी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन जका अशरफ को उम्मीद है कि वह अहमदाबाद में बीसीसीआई के शीर्ष अधिकारियों से मुलाकात करेंगे और दोनों देशों के बीच क्रिकेट संबंधों को बढ़ावा देने के तरीके तलाशेंगे। भारत और पाकिस्तान के बीच चौदह अक्टूबर को होने वाले मैच के लिए बीसीसीआई के निमंत्रण पर जका भारत आने वाले हैं। वह बृहस्पतिवार की रात को अहमदाबाद के लिए रवाना होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि देश में बेरोजगारी दर पिछले छह वर्षों में सबसे निचले स्तर पर है। उन्होंने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था के विस्तार के साथ युवाओं के लिए नई संभावनाएं पैदा हो रही हैं। PM modi ने कहा कि भारत के ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में बेरोजगारी तेजी से कम हो रहा है। उद्यमिता मंत्रालय के कौशल दीक्षांत समारोह में दिए वीडियो संदेश में कहा गया कि जैसे जैसे भारत की अर्थव्यवस्था का विस्तार हो रहा है, युवाओं के लिए नई संभावनाएं पैदा हो रही हैं।
देश में राजमार्गों के निर्माण को नई गति मिल सकती है। इसके लिए सरकार नई योजना पर काम कर रही है। खबरों की माने तो सरकार देश में राजमार्गों के निर्माण के लिए 20 लाख करोड़ रुपए की एक नई योजना पर काम कर रही है, जो भारत माला कार्यक्रम के दूसरे चरण की जगह ले सकती है। बताया जा रहा है कि यह योजना अगले बीस सालों के लिए होगी। मिंट की एक रिपोर्ट में सरकार के जुड़े दो सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि सरकार की नई रणनीति विजन दो हज़ार सैंतालीस योजना के करीब है। इस नवरात्रि से वैष्णो माता का दर्शन करते समय और अटका आरती में शामिल होते समय शालीन वस्त्र पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। निक्कर, कैपरी, टी शर्ट आदि पहनकर दर्शन करने पर पूरी तरह प्रतिबंध रहेगा। इस संबंध में श्राइन बोर्ड प्रशासन ने सख्त निर्देश जारी किया है। इसको लेकर मां वैष्णो देवी भवन पर जगह जगह सूचना पट्टी लगाई गई है। अनाउंसमेंट भी की जा रही है। वस्त्र नहीं पहनेंगे उन्हें न तो दर्शन करने की अनुमति होगी और न ही दिव्य आरती में ही शामिल होने दिया जाएगा। नौसेना प्रमुख एडमिरल हरि कुमार का कहना है कि देश में काम कर रही सभी खुफिया एजेंसियों में मजबूत आपसी समन्वय होना चाहिए ताकि आंतरिक खतरों से बचते हुए सुरक्षा को मजबूत किया जा सके। देश में इस समय चौदह खुफिया एजेंसियां काम कर रही हैं, लेकिन कभी कभी इनके कार्य क्षेत्र परस्पर मिलजुले जाते हैं। एडमिरल ने कहा कि नए तरह के खतरों के बारे में समय पर मिली सही खुफिया सूचनाएं हमारी सबसे पहली सुरक्षा पंक्ति है। हिंदू फोरम कनाडा ने हमास का समर्थन करने वाले खालिस्तानी नेता गुरपतवंत सिंह पन्नू के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। नामित आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू के हाल के बयानों पर गहरी चिंता व्यक्त करते हुए खुले तौर पर हमास का समर्थन करने और कनाडा सहित जी सात देशों में भारतीय वाणिज्य दूतावासों के खिलाफ धमकियां जारी करने पर यहां के हिंदू समुदाय ने ट्रूडो सरकार से खालिस्तानी नेता पर तत्काल कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। विश्व कप 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच मैच शनिवार 14 अक्टूबर को होना है। दोनों टीमें इस मुकाबले के लिए अहमदाबाद पहुंच चुकी हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच को देखने के लिए लाखों दर्शक अहमदाबाद पहुंचेंगे। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में एक दशमलव तीन शून्य लाख दर्शक एक साथ मैच देख सकते हैं। इस मैच के सारे टिकट बुक हो चुके हैं। ऐसे में चौदह अक्टूबर को अहमदाबाद में फैंस का जमावड़ा लगने वाला है। इसके लिए पुलिस और प्रशासन ने खास तैयारी की है। भले ही केंद्रीय रिजर्व बैंक ने चार बार से रेपो रेट को स्थिर रखा हो, लेकिन अब भी कर्ज पर ब्याज दर ज्यादा है। ब्याज दर ज्यादा होने के कारण लोग अब सेविंग अकाउंट की बजाय फिक्स्ड डिपॉजिट पर जोर दे रहे हैं। उद्योग मंडल फिक्की और भारतीय बैंक संघ द्वारा जारी एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक करंट और सेविंग अकाउंट में जमा होने वाली रकम में कमी आई है। बता दें कि बैंक जो पैसा जुटाते हैं उसमें चालू और बचत खाता में जमा रकम कम लागत वाली राशि है। इन खातों में अधिक जमा राशि का मतलब बैंकों के लिए बेहतर मार्जिन है। खाद्य वस्तुओं की कीमतों में गिरावट के चलते सितंबर 2023 में खुदरा महंगाई दर में गिरावट आई है। सितंबर में खुदरा महंगाई दर गिरकर पाँच दशमलव शून्य दो फीसदी पर आ गई है, जो अगस्त में छह दशमलव आठ तीन फीसदी रही थी। इससे पहले जुलाई 2023 में खुदरा महंगाई दर पंद्रह महीने के हाई सात दशमलव चार चार फीसदी पर जाम पहुंची थी। राहत की बात यह है कि सितंबर महीने में खुदरा महंगाई दर RBI के टॉलरेंस बैंड के अपर लेवल छह फीसदी से अब नीचे आ गई है। भारत और चीन ने पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर ठंड में तैनाती रखने पर सहमत हो गए हैं, लेकिन दोनों देश इस बात पर राजी हुए हैं कि सैनिकों की संख्या में कमी की जाएगी। साथ ही यह भी लक्ष्य रखा गया है कि गर्मियों में इसकी दोबारा वापसी न हो। इसके लिए एक योजना तैयार करने का लक्ष्य है ताकि इसको लेकर कोई परेशानी न हो। दिप्रिंट को पता चला है कि तब सैनिकों और उपकरणों में बढ़ोतरी हुई थी।
ऐसी खबरें हैं कि RBI जल्द ही संभावित उम्मीदवारों की जांच करेगा। आईडीबीआई बैंक में केंद्र सरकार की पैंतालीस दशमलव चार आठ फीसदी हिस्सेदारी है, जबकि एलआईसी की उनचास दशमलव दो चार फीसदी हिस्सेदारी है। केंद्र सरकार और एलआईसी मिलकर साठ फीसदी हिस्सेदारी बेचना चाहते हैं। आईडीबीआई बैंक के लिए कई प्राइवेट बैंकों ने दिलचस्पी दिखाई थी और उसके लिए उन्होंने RBI के पास अप्रैल के पहले आवेदन किया था, जिसके आधार पर RBI उनके आवेदनों की जाँच कर रहा है और यह प्रक्रिया अक्टूबर तक पूरा हो सकता है। बिहार में जातीय सर्वे कराकर उसके आंकड़े सामने रखने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अब ओबीसी आरक्षण की मांग उठा रहे हैं। उनका कहना है कि ओबीसी समाज की आबादी यदि साठ फीसदी से भी ज्यादा है तो उन्हें उसके अनुपात में ही आरक्षण मिलना चाहिए। यही नहीं, इस मसले को वह लोकसभा चुनाव तक जिंदा रखना चाहते हैं ताकि जातीय आधार पर ध्रुवीकरण हो और उसका फायदा मिल सके। दिल्ली के पड़ोसी राज्यों में पराली जलाने का असर दिल्ली की वायु गुणवत्ता पर पड़ना शुरू हो गया है। राजधानी की हवा गुरुवार को खराब श्रेणी में पहुंच गई। इससे पहले लगातार चार दिनों तक वायु मध्यम श्रेणी में थी। System of air quality and weather forecasting and research ने गुरुवार को कहा कि दिल्ली के पीएम दो दशमलव पाँच में पराली जलाने की हिस्सेदारी बुधवार को तीन प्रतिशत थी, जबकि उससे पहले के चार दिनों में यह शून्य फीसदी थी। वंदे भारत एक्सप्रेस को अगले साल की शुरुआत से लंबी दूरी की यात्रा के लिए तैयार किया जा रहा है। इससे आपकी यात्रा काफी आरामदेह हो जाएगी। इसकी अधिकतम स्पीड 200 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इस तमाम सुख सुविधाओं से लैस किया जाएगा जो कि आपकी यात्रा को आरामदेह बना सकता है। रेल मंत्रालय के अधिकारियों ने कहा है कि फरवरी 2019 में दिल्ली और वाराणसी के बीच पहली वंदे भारत के उद्घाटन के बाद से इस ट्रेन के डिजाइन और इंटीरियर में नियमित रूप से सुधार किया गया है। दुनिया में भूखमरी को लेकर नई रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें भारत को एक सौ ग्यारहवें स्थान बताया गया है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने इसे सिरे से खारिज कर दिया है। इसके साथ ही सरकार और दो अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठनों के बीच लंबे समय से चली आ रही लड़ाई गुरुवार को फिर से शुरू हो गई। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स को खारिज कर दिया, जिसमें भारत को एक सौ पच्चीस देशों में से एक सौ ग्यारहवां स्थान पर रखा गया था। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने भड़काऊ भाषण से संबंधित 2010 के एक मामले में लेखक अरुंधति रॉय को खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी देने के लिए दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना के कदम की आलोचना करते हुए कहा कि एलजी और उनके आकाओं के शासन में सहिष्णुता या सहनशीलता के लिए कोई जगह नहीं है। पांच महीने से अधिक समय से हिंसा से जूझ रहे मणिपुर में एक व्यक्ति को जलाए जाने का वीडियो सामने आने के तीन दिन बाद राज्य सरकार ने बुधवार को घोषणा की कि वह हिंसा की तस्वीरें और वीडियो प्रसारित करने वाले लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर मुकदमा चलाएगी। इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार गृह विभाग द्वारा बुधवार को जारी राज्यपाल के एक आदेश में कहा गया है कि राज्य सरकार हिंसक गतिविधियों की तस्वीरों को बहुत गंभीरता और अत्यंत संवेदनशीलता से लेती है। एक ताजा रिपोर्ट के अनुसार देश भर के 27 राज्य सूचना आयोगों में कुल तीन लाख इक्कीस हजार पाँच सौ सैंतीस अपीलें और शिकायतें लंबित हैं और बैकलॉग लगातार बढ़ रहा है। भारत में सूचना आयोग के प्रदर्शन पर रिपोर्ट कार्ड 2022-23 में कहा गया है कि 2019 के आकलन में पाया गया है कि उस वर्ष 31 मार्च तक 26 सूचना आयोगों में कुल दो लाख अठारह हजार तीन सौ सैंतालीस अपील शिकायतें लंबित थी, जो दो तीस जून दो हजार इक्कीस तक बढ़कर दो लाख छियासी हजार तीन सौ पच्चीस हो गई और फिर तीस जून दो हजार बाईस तक आंकड़ा तीन लाख को पार कर गया। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने दो महिलाओं समेत तीन विदेशी नागरिकों की गिरफ्तारी के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय ड्रग कार्टेल का भंडाफोड़ करने का दावा किया है। पुलिस ने छह दशमलव शून्य चार चार किलोग्राम मेथाक्वालोन ड्रग और दो दशमलव शून्य पाँच आठ किलोग्राम हेरोइन भी बरामद की है, जिसकी कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चालीस करोड़ रुपए से अधिक बताई जा रही है। आरोपियों की पहचान सिएरा लियोन के मूल निवासी पॉल जॉय के रूप में हुई है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 अक्टूबर को मुंबई के जियो वर्ल्ड सेंटर में 141वें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का उद्घाटन करेंगे। भारत दूसरी बार और लगभग 40 वर्षों के अंतराल के बाद आईओसी सत्र की मेजबानी कर रहा है। आईओसी का छियासीवां सत्र अब से पहले उन्नीस सौ तिरासी में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि सत्र में आईओसी के अध्यक्ष थॉमस बाक और आईओसी के अन्य सदस्यों के साथ साथ प्रमुख भारतीय खेल हस्तियों और भारतीय ओलंपिक संघ सहित विभिन्न खेल महासंघों के प्रतिनिधि भी भाग लेंगे। कांग्रेस ने 9 अक्टूबर को दिल्ली में पार्टी की वर्किंग कमेटी की बैठक के दौरान इजरायल पर हमास के हमले में फिलिस्तीन का समर्थन किया था। इसको लेकर बीजेपी लगातार कांग्रेस को घेर रही है। गुरुवार को असम के सीएम हेमंत विश्वा शर्मा ने कहा कि कांग्रेस को हमास के आतंकवादी हमलों की निंदा करनी चाहिए थी और फिर फिलिस्तीन के बारे में बोलना चाहिए था। बिहार के बक्सर में रघुनाथपुर स्टेशन के निकट कामाख्या नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस अचानक पटरी से उतर गई थी। हादसे के कारण को लेकर प्रारंभिक जांच पूरी हो गई है। इस जांच रिपोर्ट में ट्रैक की गड़बड़ी के कारण ट्रेन के पटरी से उतरने की बात सामने आई है। हादसे में ट्रेन की इक्कीस बोगियां बेपटरी हो गई और दो मेन दो लूप लाइन मिलकर सभी चार ट्रैक क्षतिग्रस्त हो गए। इस दुर्घटना में रेलवे को बावन करोड़ रुपए से ज्यादा का नुकसान होने का अनुमान लगाया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कमलनाथ और गांधी परिवार दोनों पर जमकर प्रहार किया। उन्होंने प्रियंका गांधी के मंडला दौरे पर निशाना साधते हुए कहा कि कल जिस तरह से प्रियंका से घोषणाएं करवाई गई, मैंने वह वीडियो देखा है। कई घोषणाएं करके वे बैठ गईं। ये बोले एक और को दो वोट के लिए इस तरह से झूठ बुलवाना ठीक नहीं। उन्होंने पहले भी राहुल बाबा से कहलवा दिया था कि दस दिन में कर्जा माफ नहीं हुआ तो ग्यारहवें दिन मुख्यमंत्री बदल देंगे। ये जबरदस्ती कहलवा रहे हैं, पढ़ दो पढ़ दो, लेना देना थोड़ी है। माता वैष्णो देवी भक्तों के लिए बड़ी खबर है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज श्री माता वैष्णो देवी मंदिर का दौरा किया और पुनर्निर्मित पार्वती भवन और स्काई वॉक का उद्घाटन किया। बता दें कि 15 करोड़ रुपए की लागत से बने स्काई वॉक और पार्वती भवन भक्तों के लिए सुरक्षा के लिहाज से अति महत्वपूर्ण सुविधा है। यह स्काई वॉक माता वैष्णो देवी मंदिर परिसर में उस संकरे रास्ते पर बनाया गया है जहाँ यात्रियों की सबसे अधिक भीड़ रहती है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है संजीत कुमार, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद फहीम, गोलू कुमार, रविशंकर, अर्जुन राम, सिद्धार्थ कुमार, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद असलम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, भारतीय क्रिकेट टीम में आपका पसंदीदा खिलाड़ी कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।